अब खबरे विस्तार से राजस्तान में शेरों के अलावा आसपास के ग्रामी शेतर में बढ़ते कोरोना केस से चिकित्सा एंस्वास से विभाग भी सकते में हैं वज़य है कि अभी सारे संस्थान शेर में छोक रहे हैं अब जैसे जैसे आसपास के शेत्र में केस बढ़ रहे हैं तो फिरका स्वे और गाउं में भी इसका फैला खत्रा बनता जा रहा है ऐसे में गाउं तक कोरोना के पहुचने से रोकना भी चुनोती हो गया है हाला कि राजस्तान के लिए खुशकवरी है कि प्रदेश में जहां एक और पॉजिटिव केस की संख्या तेजी से बढ़ रही है वहीं दूसरी और राजस्तान में रिकवरी रेट बढ़ कर 77 फीजदी के पार हो गई है प्रदेश में अब 3000 से कम एक्टिव केसिज है प्रदेश में केस की संख्या 2721 है राजदानी जहपुर में रिकवरी रेट बढ़ कर 80 फीजदी हो गया है लेकिन कोरोना अब रूरल शेत्र में भी फैलने लगा है राजदानी जहपुर की बात करें तो बुद्धुवार को 60 पॉजिटिव केस सामने आया है इसमें से 26 केस कोविंदगर जामडोली बसी कोटपुतली आधी के थेजवार नगर शेत्र के हैं जिसमें एक डॉक्टर भी पॉजिटिव आया है तीन जानों की मौत हुई है केवल रिपीट कुल पॉजिटिव 26004 है और मौतों की संख्या 131 है राजदानी जहपुर में 24 गंटे में सिर्फ 1000 पैसर की जांच हुई है जहपुर में 2702 संक्रमित है इसमें से 80% से जादा रिकवर हुए है सिर्फ 14 पीजदी ही एक्टिव मरीज है जिसमें 5 पीजदी की मौत दर्ज हो चुकी है जबकि राज़े में कोरोना पॉजिटिव की संख्या 13626 हो गई है पिछली 12 गंटे में 84 और नए मामले पॉजिटिव सामने आये हैं जिसमें भरतपूर में 30, जैपूर में 28, सिरोही में 7, जुनजुरू में 6, जालावाड में 5, चुरू में 3, डूंगरपूर में 2, राजसमन में 2 पॉजिटिव केस सामने आये हैं